Hello everyone, welcome to S one coaching centre. आज के वीडियो में हम लोग एक बार फिर से static GK को कवर करने वाले हैं एक नई टॉपिक के साथ। जो static GK का ये वीडियो पार्ट तेरह का है, ये पार्ट तेरह है। पार्ट बारह तक मैंने कवर कर दिया है। जिसने नहीं देखा है वो चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर के देख सकते हैं या फिर ऊपर आई बटन में भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए आज के वीडियो में हम लोग एक फिर नया टॉपिक को शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला कि कला एवं संस्कृति क्या है, कला संस्कृति। आज की वीडियो में हम लोग कला एवं संस्कृति को कवर करेंगे, ठीक है। तो शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहला कि भारतनाट्यम, भारतनाट्यम तमिलनाडु का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। भारतनाट्यम कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? तो भारतनाट्यम जो है वो तमिलनाडु का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। देखिए शास्त्रीय नृत्य है, इसमें कंफ्यूज नहीं करना है क्योंकि शास्त्रीय नृत्य अलग अलग होता है और बाकी जनरल नृत्य जो होता है वो अलग होता है। तो भारतनाट्यम एक शास्त्रीय नृत्य है जो कहाँ का है, तमिलनाडु का है, जिसे कर्नाटक संगीत के माध्यम से एक व्यक्ति के द्वारा प्रस्तुत करता है। इसको कौन प्रस्तुत करता है? तो कर्नाटक संगीत के माध्यम से एक व्यक्ति के द्वारा ये प्रस्तुत किया जाता है। व्यक्ति प्रस्तुत करता है कौन? भारतनाट्यम। उसके बाद है कि भारतनाट्यम के तीन प्रमुख घराना होता है। भारतनाट्यम के तीन प्रमुख घराना है, कौन कौन? तंजोर घराना, कांचीपुरम घराना और पेंडुलर घराना, पेंडुलर घराना, ठीक है। उसके बाद है कि ई कृष्ण अय्यर, देखिए ई कृष्ण अय्यर तथा यामुनी यामिनी कृष्णमूर्ति, ई कृष्ण अय्यर तथा यामिनी कृष्णमूर्ति जो है वो भारतनाट्यम के प्रमुख कलाकार है। यहाँ से एक क्वेश्चन जरूर आपको लगभग कोई भी एग्जाम में देखने को मिल जाएगा कि यामिनी कृष्णमूर्ति किस कलाकार हैं या क्या किससे संबंधित है यामिनी कृष्णमूर्ति। तो यामिनी कृष्णमूर्ति जो है वो भारतनाट्यम से संबंधित है, ठीक है। उसके बाद है कथकली, कथकली जो केरल का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। कथकली कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? तो केरल का है। देखिए कथकली भी जो है वो शास्त्रीय नृत्य है, ठीक है। कथकली के गीतों की भाषा जो है वो मलयालम है। कथकली जो गीत है इसका जो भाषा वो कौन सा है? तो मलयालम भाषा है कथकली का। फिर है कि उन्नीस सौ अड़सठ में, उन्नीस सौ अड़सठ में हिंदी गीतों पर पहली बार कथकली प्रस्तुत की गई थी। पहली बार कथकली जो है वो प्रस्तुत की गई थी हिंदी गीतों पर, कब? उन्नीस सौ अड़सठ में किया हुआ। फिर है कि कथकली मंच पर काले वस्त्रों का प्रयोग किया जाता है। कथकली का जो नृत्य होता है वो उसमें किस टाइप का वस्त्र का प्रयोग किया जाता है? तो काले वस्त्र का प्रयोग किया जाता है। उसके बाद है कि कथक, कथक जो है वो उत्तर भारत का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। कथक कहाँ का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है? तो कथक उत्तर भारत का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। उसके बाद है कि कुचिपुड़ी, कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। कुचिपुड़ी कहाँ का है? आंध्र प्रदेश का प्रमुख शास्त्रीय नृत्य है। फिर उसके बाद अगला देखें कि वल्लतोल, वल्लतोल नारायण मेनन, वल्लतोल नारायण मेनन, आनंद शिवरामन, माधवन, कृष्णन कुट्टी कथकली के ये सब प्रमुख कलाकार हैं। कौन कौन? वल्लतोल नारायण मेनन, आनंद शिवरामन, माधवन, कृष्णन कुट्टी कथकली के प्रमुख कलाकार हैं।
फिर उसके बाद है कि ओडिसी, जो ओडिशा में प्रचलित नृत्य कला की प्राचीन शैली है। कला की सबसे प्राचीन शैली कौन सा है? तो ओडिसी नृत्य, जो ओडिशा राज्य का प्रचलित नृत्य है। फिर देखें कि जो ओडिसी नृत्य होता है, ओडिसी नृत्य पूर्णतः आराधना का नृत्य होता है। ये आराधना का नृत्य होता है देवी देवताओं का। कौन सा? ओडिसी नृत्य। फिर है कि सोनल मान सिंह, देखिए सोनल मान सिंह, केलुचरण महापात्रा तथा कालीचरण पटनायक और ओडिसी के प्रमुख कलाकार हैं। सोनल मान सिंह, केलुचरण महापात्रा और कालीचरण पटनायक, ये सब जो है वो ओडिशा के, ओडिसी के प्रमुख कलाकार हैं। सोनल मान सिंह किससे संबंधित है? तो ओडिसी से। फिर है कि भारतीय शास्त्रीय नृत्य में कितने रस हैं? तो भारतीय शास्त्रीय नृत्य में नौ रस हैं। कितने? नौ रस हैं। फिर देखिए मोहिनीअट्टम, मोहिनीअट्टम नृत्य का संबंध किससे है? तो मोहिनीअट्टम नृत्य का संबंध केरल से है। मोहिनीअट्टम नृत्य का संबंध केरल से है और कथकली भी केरल से है। ठीक है। फिर उसके बाद है कि यक्षगान, क्या है यक्षगान? यक्षगान कर्नाटक का प्रमुख लोक नृत्य है। यक्षगान कहाँ का प्रमुख लोक नृत्य है? तो यक्षगान जो है वो कर्नाटक का प्रमुख लोक नृत्य है। और यक्षगान जो है ये शास्त्रीय नृत्य नहीं है, ये भी आप याद रखें। उसके बाद है कि यक्षगान में नृत्य और गान का संगम होता है। यक्षगान में क्या होता है? तो नृत्य और गान मतलब नाच और गान दोनों एक साथ होता है यक्षगान में। फिर है कि जात्रा, जात्रा एक लोक नृत्य होता है जो पश्चिम बंगाल के लोगों के द्वारा किया जाता है। यानी कि जात्रा कहाँ का है? पश्चिम बंगाल का है। पश्चिम बंगाल। उसके बाद देखिए अगला कि हरिप्रसाद चौरसिया एक प्रसिद्ध बांसुरी वादक है। हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किससे है? तो प्रसिद्ध बांसुरी वादक है तो बांसुरी से संबंधित है। हरिप्रसाद चौरसिया का संबंध किससे है? बांसुरी वादक से संबंधित है। फिर शिव कुमार शर्मा, शिव कुमार शर्मा का संबंध किससे? संतूर से है। शिव कुमार शर्मा संतूर से। अजंता तथा एलोरा की गुफा औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। अजंता तथा एलोरा की गुफा जो है वो कहाँ है? औरंगाबाद महाराष्ट्र में है। फिर अगला देखिए कि नागर शैली, जिसको स्थापत्य शैली बोलते हैं, नागर शैली स्थापत्य शैली का प्रसार हिमालय से लेकर के विंध्य पर्वतमाला तक है। नागर शैली का प्रसार कहाँ से कहाँ तक है? तो हिमालय से लेकर के विंध्य पर्वतमाला तक है। फिर अगला है कि मुक्तेश्वर मंदिर, क्या है? मुक्तेश्वर मंदिर जो ओडिशा में है, मुक्तेश्वर मंदिर जो ओडिशा में है। लिंगराज मंदिर जो भुवनेश्वर में है, ये भी ओडिशा में है। खजुराहो का मंदिर जो मध्य प्रदेश में है। ये सभी जो है वो नागर शैली का उदाहरण है। ये सब किसका किसका उदाहरण है? नागर शैली का उदाहरण है। फिर अगला देखें कि नागर वस्तु कला शैली सही रूप में गुप्त काल में प्रकट हुआ था। ये नागर वस्तु कला शैली का जो सही रूप है वो कब प्रकट हुआ था? तो गुप्त काल में ही प्रकट हुआ था।
फिर उसके बाद है कि कांचीपुरम तथा एलोरा का कैलाश मंदिर और तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर द्रविड़ शैली का उत्कृष्ट उदाहरण है। क्या है कि कांचीपुरम तथा एलोरा का कैलाश मंदिर जो है और तंजोर का बृहदेश्वर मंदिर, ये सभी जो है द्रविड़ शैली का उदाहरण है। किसका? द्रविड़ शैली। तो देखिए एक नागर शैली होता है, दूसरा द्रविड़ शैली होता है, और दोनों का अपना अपना परंपराएं हैं। देखिए नागर एवं द्रविड़ शैली को मिश्रित रूप बेसर शैली कहलाता है, और ये नागर और द्रविड़ दोनों का जो मिश्रित रूप है वो बेसर शैली कहलाता है। चलिए उसके बाद आगे है कि कुकानूर, कुकानूर का कालेश्वर मंदिर, कुकानूर का कालेश्वर मंदिर और लकुडी का जैन मंदिर बेसर शैली के उदाहरण है। क्या है? कुकानूर का कालेश्वर मंदिर और लकुडी का जैन मंदिर जो है वो बेसर शैली का उदाहरण है। उसके बाद अगला है कि सल्तनत कालीन वास्तुकला का भव्य नमूना दिल्ली स्थित कुतुब मीनार में है। सल्तनत कालीन वास्तुकला का जो भव्य नमूना है वो कहाँ है? दिल्ली में स्थित कुतुब मीनार में है। फिर है कि कला की गंधार शैली का विकास कुषाण के समय में हुआ था। कला की जो गंधार शैली है इसका विकास कब हुआ था? कुषाण के समय में हुआ था। तो बस यही था फ्रेंड्स, अगर वीडियो पसंद आया हो तो उसको लाइक करें और दोस्तों के पास शेयर करें। चलिए मिलते हैं अगले टाइप में, अगले पार्ट को, अगले टाइप के क्वेश्चन को लेकर के। आज के लिए इतना ही। Thank you for watching.